विरोध का स्तर कितना नीचे गिर सकता है, क्या आप इसकी कल्पना कर सकते हैं? मुंबई में 11 जुलाई 1931 को बेजान दारूवाला का जन्म हुआ था। वे बड़े भविष्यवक्ता थे। उनकी कई भविष्यवाणियां सच साबित हुई थी। उन्होंने राजीव गांधी की मृत्यु से लेकर नरेंद्र मोदी के दो बार प्रधानमंत्री बनने सहित कई और भविष्यवाणियां की थी। 29 मई 2020 को उनका देहांत हो गया। वे पारसी थे और भगवान गणेश को अपना गुरु मानते थे। क्या किसी शख्स की मौत पर किसी का गुस्सा इतना ज़्यादा हो सकता है? लेकिन ये गुस्सा क्यों है जब एक दूसरे का कोई लेना देना न हो? कभी-कभी बैठे बिठाए मीडिया में बने रहने के लिए लोग ऐसा करते हैं। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर उदित राज की। ये कांग्रेस के दलित नेता उदित राज हैं। इनकी एक पार्टी हुआ करती थी जिसका नाम था इंडियन जस्टिस पार्टी, जिसका विलय इन्होंने 2014 में भाजपा के साथ कर दिया था। लेकिन पिछले लोकसभा चुनाव में इन्हें भाजपा ने टिकट नहीं दिया था, जिसके चलते ये नाराज होकर भाजपा को छोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इन्होंने एक ट्वीट किया है जिसमें वे बेजान दारूवाला की मृत्यु को कोरोना से हुई मौत बता रहे हैं, जबकि इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है, बल्कि उनके पुत्र और परिवार के सदस्यों ने इससे इनकार किया है। यही नहीं, ये महाशय उनके कार्य को लेकर भी टिप्पणी करते हैं। अपने ट्वीट के अंतिम लाइन में वे किसे मूर्ख कह रहे हैं, ये तो वही बता सकते हैं। किसी की मौत पर ऐसा ट्वीट करना किस तरह की मानसिकता को प्रदर्शित कर रही है, यह तो उदित राज ही अच्छे से बता पाएंगे। जहां तक इनके ट्वीट में लिखे वाक्यों की बात है तो यह कहना उचित होगा कि किसी मृत व्यक्ति के बारे में क्या नहीं कहना चाहिए, यह यह कांग्रेस के इस दलित नेता को छोड़कर सभी जानते हैं। Bureau report, DNX TV, Raipur.